स्टूडेंट, ये क्लास फिफ्थ का चैप्टर है द फिश टेल। इसमें देखिए क्या है। Deep under the sea see the lovely coloured fish swimming peacefully. देखिए यहाँ पे दो बार सी आया है। एक सी का मतलब है एस ई ए, इस सी का मतलब है वाटर, ये समुद्र, यानी सी का मतलब है समुद्र। और एक सी आया है एस डबल ई सी, इसका मतलब है वॉच, वॉच मतलब देखना। डीप अंडर द सी मतलब पानी में बहुत अंदर, समुद्र में बहुत गहराई के अंदर, देखो क्या देखो, लवली कलर द फिश, मतलब लवली मतलब सुंदर सुंदर फिश देखनी है, फिश अच्छे अच्छे कलर की फिश, अलग अलग कलर की फिश है, वो क्या कर रही है, स्विमिंग पीसफुली, मतलब बहुत आराम से क्या कर रही है, आराम से स्विमिंग कर रही है। ठीक है, इन तीनों लाइनों का मतलब आपको समझ आया। इस सी का मतलब है समुद्र और इसका मतलब है एस डबल ई का मतलब है watch. This special poem in three line is called a haiku. ये जो स्पेशल पोएम होती है, जो तीन लाइंस की पोएम होती है, ये इसको क्या बोलते हैं, हाइकू। ये जो थ्री लाइंस वाली पोएम होती है ना, उसको बोलते हैं haiku. Such poem about nature are popular in Japan. ये ऐसी पोएम होती है जो मोस्टली नेचर के ऊपर होती है। ठीक है, मतलब जो हमारे आसपास जो नेचर है, मदर अर्थ है, ये अच्छ-, बहुत अच्छे अच्छे पेड़ हैं, माउंटेन्स है, रिवर्स हैं, गार्डन्स हैं, इन सब के ऊपर जो पोएम्स लिखी जाती है, बर्ड्स, फिशेज, एनिमल, इनको क्या बोलते हैं, नेचर। ठीक है, ये नेचर्स का प्राइस कर रहे हैं। ठीक है, मोस्टली ये जो नेचर के ऊपर तीन तीन लाइन की पोएम्स होती है वो कहाँ लिखी जाती है, जापान में। जापान में ये बहुत फेमस है तीन तीन लाइन की पोएम, इसको बोलते हैं हाइकू। आगे देखिए, हेयर इज अनदर हाइकू। अब हम इन्हें पोएम नहीं बोलेंगे, अभी अब हम इन्हें हाइकू बोलेंगे। क्या बोलेंगे, हाइकू। ये जो तीन तीन लाइन की पोएम्स होती है, ये जो तीन तीन लाइन की पोएम है, इसको क्या बोलते हैं, हाइकू। इसको बोलेंगे, क्या आपने एक हाइकू सुनी है? ठीक है, ये तीन तीन लाइंस को हाइकू बोलते हैं। ठीक है, ये जो तीन लाइन की को हाइकू बोलते हैं। ठीक है, ये जो तीन लाइन की पोएम होती है इनको हाइकू बोलते हैं। The lake calm smooth still, a fish jump up and return, ripple shake the lake. देखिए क्या बोल रहे हैं, the lake calm smooth still. Lake की बात चल रही है, जो झरना है जो काम है, स्मूथ है, स्टिल है। What do you mean by calm, smooth, still? बहुत ही पीसफुली सब कुछ है। स्टिल मतलब पानी ज़्यादा लहरें लहरें नहीं आ रही है, स्मूथली सब चल रहा है, बहुत स्मूथली यहाँ से वहाँ दिख रहा है, आड़ा तिरछा कहीं नहीं है, स्मूथली जा रहा है, ठीक है। A fish jump up and return. अब ऐसे पानी में जहाँ शांत पानी था, फिश आई और जंप किया, वापस रिटर्न हो गई, नीचे पानी में ही चली गई, ठीक है। तो फिर क्या होगा, तो फिश आएगी और वापस रिटर्न हो जाए, ठीक है। जब वो आएगी तो पानी में क्या हो जाएगा, लहरें बन जाएगी, पानी डिस्टर्ब हो जाएगा ना। रिपल शेक द लेक, क्या हो रहा है उसमें, लहरें बन रही है उसमें, रिटर्न होने से उसके लेक को उसने क्या कर दिया, शेक कर दिया, ठीक है। उसके पानी को, उसके पानी को यहाँ से वहाँ शेक होने लगा है, ठीक है। उस आज हमने दोनों हाइकू पढ़ लिए। ये दोनों हाइकू फिशेस के बारे में थी। जब चैप्टर ही फिशेस के बारे में तो हाइकू भी फिशेस के बारे में ही होगा। Do you know any poems about fish? इसमें लिखा है क्या आपको कोई पोयम याद है फिशेस के बारे में? मेरी जो पोयम है मुझे वो याद है, जीवन मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओ डर जाएगी, बाहर निकालो मर जाएगी। ये वाली बहुत फेमस पोयम हमको पढ़ाई जाती थी, जो मुझे अभी तक याद है। आपको भी कोई पोयम याद होगी, बट ये पोयम हिंदी में है और हम इंग्लिश मीडियम में पढ़ रहे हैं, तो अब हम हिंदी में तो लिख नहीं पाएंगे, अब हम कोई इंग्लिश में पोयम लिखेंगे, ठीक है। अब मैंने जो मुझे याद है वो मैं आपको पोयम सुनाऊंगी। इस क्वेश्चन में आप एक पोयम लिख दीजिएगा। इसमें लिखा है do you know any poem about fish. इसमें आप क्या लिख दीजिएगा, यस I know, ठीक है। मैं आपको पोयम सुनाती हूँ, जो मुझे पोयम आती है वो ये है। मेरी वाली पोयम रीड करते हैं इसमें, ठीक है। One two two three four five, once I caught a fish alive. Six seven eight nine ten, then I let it go again. Why did you let it go? Because it bit my finger so. Which finger did it bite? This little finger on the right. अब मैं आपको इसका हिंदी में मतलब बताती हूँ। वन टू थ्री फोर और फाइव, इसे एक रैंकर ने लिखा है। एक बार मैंने एक जिंदा फिश पकड़ ली थी, ठीक है, ऐसे हाथ में। Six seven eight nine ten, फिर मैंने उसे क्या किया, दोबारा उसे पानी में छोड़ दिया, ठीक है, जाने दिया। फिर फिर किसी ने पूछा कि आपने उसे पानी में फिर से क्यों जाने दिया, पकड़ लेते। तो उसने बोला कि उस फ़िश ने मेरे फिंगर में काट लिया था। उसने जब पकड़ी थी फ़िश तो उसकी उंगली को उसने बाइट कर लिया था, ठीक है, काट लिया था। फिर उसने, फिर किसी ने पूछा कि कौन सी फिंगर को बाइट किया था, तो फिर उसने कहा कि उसने मेरी राइट साइड को फिंगर, राइट वाली साइड को फिंगर को बाइट कर दिया था, तो इसलिए मैंने उसे पानी में दोबारा से छोड़ दिया, ठीक है। अब ये मेरी पोएम थी, ऐसी आपको अपनी पोएम लिखनी है जो आपको याद हो इंग्लिश में अच्छी सी, ठीक है। अगर किसी को याद नहीं है तो आप यही वाली पोएम अपनी कॉपी में उतार सकते हो, ठीक है। Thank you student.